ये मूवी एडवांस हुमन्स के बारे में है जो अलागला गैलेक्सी में प्लैनेट्स को अब्जर्फ करके उन्हें किसी भी तरह के खतरे से बचाते हैं इस मूवी की स्टार्टिंग में हम जेम्स और मैकोई को देखते हैं जो निपीरू प्लैनेट के लोगों से बचके भाग रहे थे दरसल उनके प्लैनेट पर एक वलकैनो यानि एक जौला मुकी फटने वाला था जिसमें उनका पूरा प्लैनेट खतम हो जाता जेम्स की टीम उसी इरप्शन को रोकने गई थी लेकिन वहां के लोकल लोग उन्हें अपना दुश्मन समझ कर उनकी उपर हमला कर देते हैं आखिर में उनके कैप्टन स्पूक्स को उस वलकैनो में उतरना पड़ता है ताकि वो उसे कोल्ड फ्यूजन से ठंडा कर सके जेम्स और मेकोई अपनी स्पेशिप में वापस आ गए थे लेकिन स्पूक्स उस वलकैनो में फस गया था उसे बचाने के लिए जेम्स सभी रूल्स को तोड़ कर स्पेशिप को पानी से बाहर निकालता है ताकि वो स्पूक्स को अपनी शिप में टेलेपोर्ट कर पाए और इस तरह उसकी जान बच जाती है और वो जौला मुखी पूरी तरह से ठंडा हो जाता है निबीरू प्लैनेट की लोगों ने ऐसी एडवांस टेकनोलोची नहीं देखी थी इसलिए वो उसकी ड्रोइंग बना कर उसे अपना गौड समझ कर उसकी पूजा करने लगते हैं इसके बाद वो सभी अर्थ पर वापस आजाते हैं उनका कमांडिंग ओफिसर क्रिस्टोफर पाइक उन्हें कहता है कि उस प्लैनेट की लोगों ने अभी तक एक पहिया बनाना भी नहीं सीखा है और तुम दोनों ने उन्हें इतनी एडवांस शिप दिखा कर बहुत बड़ी गलती की है इसलिए वो जेम्स को उसकी पोस्ट से हटा देते हैं और स्पूक्स का किसी दूसरे शिप में ट्रांसफर कर देते हैं दरसल उनकी रिपोर्ट में स्पूक्स नहीं लिखा था कि उन्होंने रूल्स को तोड़ा है क्योंकि उनकी species के लोग कभी जूट नहीं बोला करते थे James उसके उपर गुस्सा करता है लेकिन ये orders उपर से आये थे इसलिए वो कुछ नहीं कर पाते इसके बाद हम एक आदमी को देखते है जिसकी बेटी कैंसर से मर रही थी उसके पास एक आदमी आता है वो कहता है कि मैं तुम्हारी बेटी को बचा सकता हूँ लेकिन तुम्हें मेरा एक काम करना होगा वो उसे अपना खून देता है जिसे वो अपनी बेटी की बॉड़ी में इंजेक्ट कर देता है और वो देखता है कि वो ठीक होने लगी है इसके बाद वो स्टार फ्लीट के हेड़कवाटर में जाता है और अपने वादे के अकॉर्डिंग वहाँ पर एक बहुत बड़ा एक्स्प्लोजन कर देता है जिसमें उसके साथ साथ बहुत सारी लोग मारे जाते हैं इसके बाद एक एमर्जेंसी मीटिंग बिठाई जाती है और उन्हें पता लगता है कि ये सब Harrison नाम के एक आदमी ने किया है वो कौन था उसने ऐसा क्यूं किया उन्हें कुछ पता नहीं था लेकिन तब ही उनकी उपर हमला होता है James देखता है कि Harrison ही उनकी उपर हमला कर रहा था वो उसके fighter plane को खराब कर देता है पर Harrison वहां से टेलेपोर्ट होकर भाग जाता है इस हमले में Christopher की मौत हो जाती है James उन्हें देखते ही रोने लगता है क्यूंकि एक वही थे जो हमेशा उसके साथ खड़े रहते थे उन्हें पता चलता है कि Harrison क्रोनोस प्लैनेट पर टेलेपोर्ट हो गया है और वहां पर जाना उनकी लिए impossible था क्यूंकि उस प्लैनेट से उनकी दोश्मनी थी और वहां जाकर उस पर हमला करने से वो जंग शुरू कर देते James कहता है कि इसकी जिम्मेदारी मेरी है हम उनसे बात करके उसे वापस अर्थ पर ले आएंगे इसके बाद मारकस उसे उसकी पोस्ट वापस कर देता है और उन्हें एक नए वेपन का एकसेस देता है जो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था और उसे अभी तक इस्तिमाल नहीं किया गया था लेकिन स्पूक्स उसे कहता है कि रूल्स के अकॉर्डिंग हम किसी को भी बिना कोर्ट में पेश किये नहीं मार सकते पर जेम्स उसे कहता है कि उसने जो किया उसके सामने तो ये कुछ भी नहीं है वो कुरुनोस पर जाने की तयारी कर रहे थे पर उनका चीफ इंजीनियर उन टॉर्पीडोस को ले जाने का अप्रूवल नहीं देता वो जेम्स से कहता है कि ये वैपन्स बहुत खतरनाक है और हमें शायद इस चीज में जान भूज कर घसीटा जा रहा है वो कहता है कि मैं अपनी पोस्ट से रिजाइन दे रहा हूँ क्यूंकि मैं तो इसका अप्रूवल नहीं दे सकता जेम्स उसके रिजाइन को एकसेप्ट कर लेता है वो सभी कुरुनोस प्लैनेट की ओर जाते है लेकिन जेम्स अपनी क्रू की जान दाव पर नहीं लगाना चाता था इसलिए वो सिर्फ कुछ लोगों के साथ उस प्लैनेट में एंटर करता है उन्हें हैरिसन की लोकेशन मिल गई थी वो उसे वार्निंग देते हैं कि अगर उसने सरेंडर नहीं किया तो वो उसके उपर टॉर्पीडों से हमला करेंगे जेम्स जैसे ही नीचे आता है क्रूनास के लोग उस पर हमला करते हैं और उसे शिप को लैंड करने का ओर्डर देते हैं यहूरा कहती है कि मुझे उनकी भाशा आती है इसलिए मैं उन्हें एक बार समझाने की कोशिश करूँगी इसके बाद यहूरा उनसे बात करती है उनका लीडर कहता है कि हम इनसानों की मदद क्यों करें वो उसे मारने वाला था लेकिन तभी उनके बीच में गोली बारी शुरू हो जाती है उनके बीच में कोई था जो कुरूननस को मार रहा था वो कोई और नहीं बलकि हैरिसन था और वो खुद को सरेंडर करने आया था जेम्स उसके उपर अपना गुसा उतारता है पर उसे एक खरोच भी नहीं आती वो अपने स्पेस शिप में वापस जाते हैं पर उसमें कोई खराबी के चलते वो स्टार्ट नहीं हो पाता हैरिसन उन्हें कहता है कि वो एक बड़ी मुसीबत में है और अगर उन्होंने उसकी बात नहीं सुनी तो उसका पूरा कुरू मारा जाएगा वो उन्हें कहता है कि तुम्हें उस टॉर्पीडो को खोलना होगा हैरिसन उसे एक लोकेशन देता है और वहाँ पर जाने को कहता है जेम्स उसकी बातों पर विश्वास नहीं करना चाता था लेकिन उसकी बातों में थोड़ी सच्चाई थी इसलिए वो स्कॉर्ट को उस लोकेशन पर जाने को कहता है और वो उस टॉर्पीडो को खोलने के लिए नीचे ले जाते है उसे खोलते वक्त वो अक्टिवेट हो जाता है और मैकोई का हाथ उसमें फस गया था इससे पहले वो टॉर्पीडो फट जाता कैरल उसे बंद कर देती है और उसे खोलने पर उन्हें एक आदमी की बॉड़ी मिलती है जो 300 साल पुरानी थी और उसे फ्रीज करके रखा गया था हैरिसन उन्हें कहता है कि हर एक टॉर्पीडो में उसका एक आदमी है और उसका नाम हैरिसन नहीं बलकि खान है वो सभी जेनेटिकली मोडिफाइड हूमन्स है इंसानों ने हमें बनाया था लेकिन उन्हों नहीं हमें देश द्रोही घोशित करके हमें करायो चेंबर्स में सुला दिया एक साल पहले मारकस ने मुझे दुबारा जगा कर मुझे खतरनाख हतियार बनवाए और उसने तुम्हें यहां मुझे पकड़ने नहीं बलकि उन टॉर्पीडो को टेस्ट करने के लिए भीजा है जो मैंने बनाए है तभी उनके सामने एक शिप आता है उसके अंदर मारकस था मारकस उसे खान को उसके हवाले करने को कहता है जेमस उसे कहता है कि हम खान को अर्थ पर ले जा रहे हैं और वहीं पर उसे उसकी सजा मिलेगी वो अर्थ की और अपनी शिप को ले जा रहे थे पर मारकस उनका पीछा करता है और उनके उपर हमला करता है और उसके कई लोग स्पेस में मारे जाते हैं कैरल मारकस की बेटी थी वो उसे ये सब रोकने को कहती है लेकिन मारकस उसे अपने शिप में टेलेपोर्ट कर लेता है जेम्स उसे कहता है कि अगर तुमें खान चाहिए तो हम उसे छोड़ देंगे पर वो उसके क्रू को कुछ ना करे लेकिन मारकस उसे कहता है कि मैंने तुम लोगों को यहाँ पर मरने के लिए ही भीजा था वो उन्हें खतम करने वाला था पर तभी उनकी स्पेशिप काम करना बंद कर देती है क्योंकि उसके अंदर स्कॉर्ट था खान ने जो लोकेशन बताई थी वो मारकस के स्पेशिप की थी अब उन्हें सोचने के लिए थोड़ा और टाइम मिल गया था जेमस डिसाइड करता है कि वो खान के साथ मारकस के शिप में जाएगा स्पूक्स उसे खान को ले जाने से मना करता है क्योंकि उसकी उपर भरोसा नहीं किया जा सकता था पर जेमस के पास और कोई आप्शन नहीं था वो खान को अपने साथ चलने को कहता है और बदले में वो उसके क्रू मेंबर्स को आजाद करतेगा खान स्कॉर्ट को स्पेशिप के डोर ओपन करने को कहता है और वो दोनों अपनी स्पेशिप से जंप लगा देते हैं स्कॉर्ट उस गेट को खोलने ही वाला था कि तभी मारकस के आदमी उसे पकड़ लेते हैं लेकिन वो दोनों गेट के बहुत पास थे अगर वो गेट नहीं खोलता तो वो बाहर ही जम कर मर जाते स्कॉर्ट गेट को खोल देता है और वो सोलजर वैक्यूम की वज़े से बाहर फेक उठता है वो दोनों अब अंदर आ चुके थे उनके पास फ्यूचर को भी देखने की टेकनोलोजी थी स्पूक्स अपने ही ओल्ड वर्जन से बात करता है और उसे पूसता है कि खान कैसा आदमी है और वो उसे कहता है कि खान पर भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि अगर उसे जरूरत पड़ी तो वो किसी को भी मार सकता है खान उनके कंट्रोल रूम में पहुचता है पर जेम्स उसे शूट करके बिहोश कर देता है वो मारकस को सरेंडर करने को कहता है लेकिन वो कहता है कि जिस प्लैनेट की लोगों को तुमने अभी मारा है वो जल्दी ही इंसानों पर हमला करेंगे और अगर मैं अरेस्ट हो गया तो तुम लोगों को कौन लिड करेगा इसी बीश खान जेम्स को मार मार कर अधमरा कर देता है और वो खान उसे कहता है कि उसके लोग बिना ऑक्सिजन के भी जिन्दा रह सकते हैं इसलिए मैं तुम्हारे ऑक्सिजन टैंक को डिस्ट्रोई कर दूँगा और जब तुम्हारे लोग दम घुटने से मर जाएंगे तो वो अपने लोगों को वहां से निकाल लेगा उसे लगा कि यहा उसके चहरे पर जीत की खुशी थी पर तभी वो टॉर्पीडोज एक्स्प्लोड करने लगते हैं क्यूंकि स्पूक्स ने उन्हें एक्टिवेट कर दिया था पर उसमें से सारे कुरू को निकाल लिया था खान का शिप डिस्ट्रोई होने लगता है लेकिन उनका शिप भी क अधर उधर उड़ने लगे थे जेम्स डिसाइड करता है कि वो रियाक्टर को दुबार से स्टार्ट करेगा पर स्कॉट उसे ऐसा करने से मना करता है क्यूंकि उसके रेडियेशन से किसी की भी जान जा सकती थी जेम्स स्कॉट को वहीं पर बांध कर अकेले ही अंदर जाता हैं लेकिन जेम्स की बाड़ी रेडियो एक्टिव हो गई थी स्पॉक्स उसे अंदर लाना चाहता था पर स्कॉट कहता है कि अगर उसने गेट को खोल दिया तो रेडियेशन उनके पूरे शिप में फैल जाएगी इसलिए हमें ना चाहकर भी इंतिजार करना पड़ेगा औ और इस तरह स्पॉक्स अपने ही दोस्त को अपनी आँखों के सामने मरते हुए देखता है उसे पहली बार इतना गुसा आया था और वो खान को मारना चाहता था खान का शिप क्रैश कर रहा था पर वो जान भूज कर उसे शहर के बीचों बीच लैंड करता है ताकि जादा स से जादा लोग मारे जाए स्पॉक्स उसे मारने के लिए उसका पीछा करता है दूसरी तरफ मैकोई देखता है कि खान के बलड में किसी भी marred हुए को जिन्दा करने की पावर थी वो कहता है कि हमें खान को जिन्दा पकड़ना होगा लेकिन स्पॉक्स और खान के बीच मे fight हो रही थी और Spooks बस उसे किसी भी हालत में जान से मारना चाहता था उससे contact करने का कोई तरीका नहीं था खान उससे बहुत powerful था और उसे मारने वाला था लेकिन तभी यहूरा वहाँ पर टेलिपोर्ट होती है Spooks उसे बुरी तरह पीटने लगता है यहूरा उसे कहती है कि हम उसके blood से जेम्स की जान बचा सकते हैं इसके कुछ हफ़तों के बाद हम जेम्स को देखते हैं मैकोई ने उसकी जान बचा ली थी जेम्स उन सभी को thank you कहता है और इसी के साथ उन्होंने खान को दुबारा से करायो चिम्बर में डाल दिया था ताकि वो और तबाही ना मचाए इन सब के एक साल बाद जेम्स उन सभी को श्रधांजली देता है जो उस दिन स्टार फ्लीट के हेड़कॉर्टर में मारे गए थे और अब उनका नया मिशन था कि अगले पांच साल में वो और नई गैलेक्सी की खोज करेंगे और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खतम हो जाती है आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कॉमेंट्स करके जरूर बताएं थैंक्स फर वाचिंग